Assalamu alaikum, this is Alim from Skills Academy इस वीडियो में हम सिखेंगे कि अगर हमारा non-trailing slash URL structure हो तो हम की स्रीकिस से trailing slash issues fix कर सकते हैं उसके लिए हमें जरुत पड़ेगी screaming frog की इसके अंदर website के URL enter करेंगे उसके बाद start तो ये crawl में 10 mint लगाएगा इस code कोपी करेंगे तो crawl हमारा complete हो गया यहां पे paste करेंगे उसके बाद enter तो ये सारे trailing slash URL जाँगे तो अब आपको इनका source find करके इन link से इन सबको update करना पड़ेगा अगर ये ज़्यादा mount में हैं तो आप link चेकर plugin भी यूज़ कर सकते हैं इसके लावा अगर ये थोड़ी मिकदार में है तो फिर आप इन्हें simply source एड़ करके update कर सकते हैं तो चुक्के हमारी website का structure जो है वो trailing slash है इस वज़ा से हम इससे practical नहीं कर सकते हैं लेकर उमीद है आपको concept की समझा गी होगी